ये है iGear Camo, जो कि एक तरह से water bottle की तरह दिखता है। वैसे ये 5 वॉट का स्पीकर है, पोर्टेबल एंटरटेनमेंट डिवाइस है। ये बिल्ट इन torch light के साथ में आता है और इसमें बहुत सारे कनेक्टिविटी ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो प्राइसिंग है ये काफ़ी अच्छा है, इसका प्राइसिंग है 1049। तो चलिए ये जो डिवाइस है इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। ये है कैमो पोर्टेबल स्पीकर जो कि एलईडी लाइट के साथ में आता है। ये iGear का ही प्रोडक्ट है। की स्पेसिफिकेशंस यहाँ पर दिया हुआ है। 5 वॉट का स्पीकर है, इसमें एफएम रेडियो जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, माइक सपोर्ट दिया हुआ है, इसमें बिल्ट इन torch light है, यूएसबी प्लग एंड प्ले है, टीएफ कार्ड सपोर्ट दिया हुआ है, एलईडी लाइट है, Rechargeable बैटरीज के साथ में आता है, Bluetooth 5.0, carry belt, auto connect और TWS function support करता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। वैसे बॉक्स पर इस प्रोडक्ट का जो प्राइसिंग है ये दिया हुआ है one thousand nine hundred and ninety nine rupees, लेकिन ये आपको तकरीबन 1049 रुपीज़ में मिल जाएगा। तो प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है और बॉक्स में जो प्रोडक्ट है उसे ये देखिए इस प्रकार से पैक किया हुआ है। तो बॉक्स में है ये स्पीकर, इसकी जो बिल्ड और फिनिशिंग है काफ़ी बढ़िया है। ऐसा लगता है जैसे कि ये एक water bottle है, प्लास्टिक की बॉडी है, टफ टाइप का दिखता है और यहाँ पर बटन्स दिया हुआ है जिससे आप जो मीडिया है उसे कंट्रोल कर पाएंगे। हैंडल दिया हुआ है ताकि आप आसानी से इसे कैरी कर सकते हैं और ये स्ट्रैप के साथ में आता है तो इसे आप, आपका जो शोल्डर है उस पर आसानी से इसे लेकर कहीं पर भी जा सकते हैं। यहाँ पर torch light भी दिया हुआ है और जो स्पीकर का आउटपुट है, मतलब कि जो मेन स्पीकर है वो यहाँ पर है। 5 वॉट का स्पीकर है। ये जो मैश है ये मेटल का है। यहाँ पे देखिए माइक के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, टीएफ कार्ड स्लॉट है, यहाँ पे ऑन ऑफ के लिए बटन दिया हुआ है, डीसी 5 वोल्ट का माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, एक यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है। अगर आपके पास पेन ड्राइव है उसमें गाने हैं इसमें डाल सकते हैं और जो गाना है उसे सुन सकते हैं, या फिर अगर आपके पास माइक्रो एसडी कार्ड है अगर उसमें गाने हैं तो आप यहाँ पर उसे डाल सकते हैं और उसे सुन सकते हैं। वैसे इसमें बिल्ट इन एफएम रेडियो भी दिया हुआ है, जो मोड बटन है इसका उपयोग करके आप एफएम मोड में जा सकते हैं। और ख़ास करके गांव में या फिर अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं उस दौरान जो एफएम ऑप्शन है ये काफ़ी काम में आ सकता है। फ़िलहाल इसे मैं साइड में रखता हूँ और देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में और क्या-क्या है। ये है यूज़र मैनुअल और ये है USB to micro USB data cable. तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो आपको बॉक्स के अंदर मिलने वाली है। तो मैंने इस स्पीकर के बारे में आपको जानकारी दे दिया है। अब मैं इसे ऑन करता हूँ। यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच दिया हुआ है, ये लीजिए अब ये ऑन हो गया है और अब ये वॉइस नोटिफिकेशन के साथ में आता है जैसे कि आपने सुन लिया। और ये जो मोड बटन है एफएम रेडियो, अब ये I think Bluetooth mode में चले गया है। ये एक और मोड है, यहाँ से पता नहीं चल रहा है कि किस मोड में गया है।
ये है एफएम रेडियो। वैसे आगे की तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पर एलईडी ब्लिंक हो रहा है, आरजीबी टाइप की है, कलरफुल है। और मैं इसे मेरा जो स्मार्टफोन है उसके साथ में कनेक्ट करता हूँ और इसकी जो क्वालिटी है ये चेक करते हैं। तो ये देखिए, इसने जो iGear Camo है इसे डिटेक्ट किया है मेरे स्मार्टफोन ने और मैंने इसके साथ में आप कनेक्ट कर लिया है। अब मैं आपको कुछ गाना सुनाता हूँ जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि इसकी जो क्वालिटी है ये कैसी है। वैसे जो आवाज़ आप सुनने वाले हैं वो मेरा माइक्रोफोन रिकॉर्ड कर रहा है और आप सुन अपने डिवाइस पर हैं, मतलब कि जो स्पीकर है वो आपके डिवाइस का है। तो जो एक्चुअल साउंड मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ वैसा आप एक्सपीरियंस नहीं कर पाएंगे, लेकिन आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कि इसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है। वैसे क्योंकि इसमें एक ही स्पीकर दिया हुआ है तो आपको मोनो आउटपुट ही मिलने वाला है।
From the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law.
यहाँ पर इस प्रकार से एलईडी इफेक्ट्स भी आपको देखने को मिलता है। साउंड की जो क्वालिटी है मुझे लगता है कि काफ़ी बढ़िया है,
They say gonna
खास करके अगर आप ये कंसिडर करें कि ये सिंगल स्पीकर के साथ में आता है।
try to catch me howling at the moon.
Base भी अच्छा है, not bad. Gaming की अगर बात करें तो काफ़ी बढ़िया है, आप इसके साथ में गेम्स खेल पाएंगे। जो लैग है ये बिल्कुल भी नहीं है। तो एंटरटेनमेंट के अलावा इसमें torch light फीचर भी दिया हुआ है, उसके लिए यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करते ही ये देखिए ये जो लाइट है ये ऑन हो गया है। तो आप इसे एज अ torch light की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। खास करके अगर आप गांव एरिया में रहते हैं तो वहाँ पर इस प्रकार का जो डिवाइस है ये खास करके काफ़ी काम में आ सकता है। अगर आप कैंपिंग के लिए जाते हैं तो वहाँ पर भी ये जो डिवाइस है काम में आ सकता है। मैंने अब सारा जो लाइट है उसे ऑफ़ कर दिया है ताकि आपको अच्छा आइडिया मिल जाए कि ये जो torch light है ये कितना पावरफुल है। काफ़ी हद तक पावरफुल है, जैसे कि नॉर्मल टॉर्च होते हैं, छोटे टॉर्च, उतना पावरफुल है। अब ये जो टॉर्च का जो बटन है इसे आप अगर ये ऑफ भी होगा तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसमें और भी कुछ मोड्स हैं, ये देखिए, ये है एक मोड, ये है दूसरा, ये है ब्लिंकिंग मोड, तो ये सबसे ज़्यादा इंटेंसिटी है, ये थोड़ा सा कम इंटेंसिटी, और ये स्ट्रोब लाइट, ब्लिंकिंग लाइट। तो ये एक स्पेशल टाइप का डिवाइस है जिसे खास करके आप ऑन the move entertainment के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें माइक्रोफोन के लिए एक स्पेशल ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप जो एक्सटर्नल माइक है उसे भी कनेक्ट कर सकते हैं। बैटरी लाइफ आपको तकरीबन फोर टू फाइव आवर्स का नॉन स्टॉप मिल सकता है। और ऑफ कोर्स आप इसे एज अ torch light की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी सिचुएशंस में काम में आ सकता है। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, इसका प्राइसिंग है वन थाउजेंड फोर्टी नाइन रुपीज़। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।